Question number four, an exterior angles of a triangle measure 110 and its interior opposite angles are in the ratio two is to three. Find the angles of the triangle. तो हमें एंगल्स बताने हैं ट्राइंगल के, ठीक है, तीनों एंगल्स को बताना है। इसने कहा कि जो exterior angle है वो कितना है 110, और जो इंटीरियर ऑपोजिट एंगल हैं उनका रेशियो दे रखा है। तो देखिए, आप जानते हैं कि exterior angle जो होता है वो इक्वल होता है क्या, दो इंटीरियर ऑपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल। लेकिन यहाँ आपको उसका क्या दे रखा है, रेशियो। तो आप कहेंगे पहला नंबर क्या है टू एक्स और दूसरा क्या है थ्री एक्स, जो कि रेशियो है। और ये exterior angle कितना दे रखा है 110, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके हमारे एंगल आ जाएंगे। तो लैंग्वेज क्या लिखेंगे, let the two interior opposite angle are two x and three x. Clear है। अब देखिए exterior angle 110 है और इंटीरियर क्या है two x plus three x. कितने एक्स हो गए फाइव एक्स की वैल्यू 110, तो 110 अपॉन फाइव ये किसकी वैल्यू आ गई एक्स की। कट करोगे 22 टाइम्स, तो एक्स की वैल्यू 22 है। तो पहला क्या है टू एक्स, तो फर्स्ट एंगल हमारा क्या हो गया, वो कितना हो गया टू मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू कितना हो गया 44 डिग्री। और सेकंड एंगल क्या हो गया, वो क्या है थ्री एक्स, यानी कि थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू यानी कि 66 डिग्री। तो किसी ट्राइंगल के हमें दो इंटीरियर एंगल पता चल गए हैं। मान लीजिए एक क्या है 44 और दूसरा क्या है 66। अब थर्ड एंगल कैसे निकलेगा, आप इन सबको प्लस करेंगे तो 180 डिग्री है ना। मान लीजिए वो ट्राइंगल एबीसी है, तो आप जानते हैं in triangle ABC angle A plus angle B plus angle C equals to 180 degree. अरे ट्राइंगल के तीनों एंगल्स का सम 180 होता है ना। तो एंगल ए देखो हमारा 44 है, एंगल बी हमारा 66 है और एंगल सी हमें और निकालना है जो कि 180 का इक्वल होगा। इन दोनों को ऐड करो तो सिक्स फोर टेन की जीरो कैरी वन और ये 110 equals plus angle C equals to 180। तो एंगल सी की वैल्यू क्या हो गई 180 माइनस 110 यानी कि 70 डिग्री। ठीक है, तो एंगल सी की वैल्यू हमारी क्या आ गई है 70। तो हमें सारे एंगल पता चल गए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।